उनको पता है कि मेरा जो कस्टमर है वो प्रीमियम है, तो प्रीमियम होने की वजह से मतलब प्रोडक्ट की डिमांड ज़्यादा है और सप्लाई कम है। Without force they try to sell lot of things. लेकिन Apple जैसी कंपनी उस रिजेक्शन को भी अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट कर लेती है। Apple का जो ये सिंबल है ये एक तरह से रिवर्स हो गया, उल्टा हो गया। तो Apple ने क्या strategy अपनाई? This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior. Franchisee showroom pan India. Hi friends, वो कहते हैं ना कि अगर वही करोगे जो सबने किया है तो वही मिलेगा जो सबको मिला है, अगर वो चाहिए जो किसी को नहीं मिला तो वो करना पड़ेगा जो किसी ने नहीं किया। इसीलिए कहते हैं think different. और Apple जैसी कंपनी यही करती है। अगर आप Apple की marketing strategy को देखेंगे ना तो बहुत सारे ऐसे गुण आप पाएंगे जिसमें आपको ये पता लगेगा कि वो बिल्कुल अलग तरीके से सोचती है ताकि ग्राहक के मन पर अपना प्रभाव बना सके। कहते हैं ना, how Apple make C and C stands for customer, वो नहीं जो आप सोच रहे हैं। तो Apple कैसे अपने कस्टमर बनाता है, इस strategy के बारे में हम बात करने वाले हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अपनी marketing strategy ऐसे डिजाइन करें कि कस्टमर समझ ही ना पाए कि आपने उसको अपने जाल में फंसा लिया है। यहाँ पर launching a new phone, Apple को ये पता होता है कि जब भी वो नया फ़ोन लॉन्च करेगा तो उसको पुराने फ़ोन की सेल कैसे घटानी है और पुराने सेल को सस्ता करने के बाद भी लोगों को मजबूर करना है कि वो नया और महंगा मोबाइल खरीदें। इसके लिए वो क्या करते हैं, degrade of old version, old version को डीग्रेड कर देते हैं, मतलब उससे ज़्यादा एडवांस चीज़ें नए फ़ोन में दिखाते हैं। इसके अलावा सॉफ्टवेयर को इतना स्लो कर देते हैं कि अब लोगों को लगता है कि भाई अब Apple का ये फ़ोन मेरे किसी काम का नहीं रहा है। Apple के फ़ोन को उसकी स्पीड से जाना जाता है, लेकिन जब उसका सॉफ्टवेयर स्लो हो जाता है तो लोगों को लगता है कि शायद अब ये इतना पावरफुल फ़ोन नहीं रहा और अब हमें Apple का नया फ़ोन लेना चाहिए। साथ ही साथ स्लो सॉफ्टवेयर, कहते हैं ना सॉफ्टवेयर की फाइल की एक वैल्यू होती है, एक आ, स्पेस होता है जिसमें वो चलता है। तो जब सॉफ्टवेयर की जो फाइल है वो हैवी हो जाएगी तो आपका नेट कितना भी फास्ट हो आपका सॉफ्टवेयर स्लो ही चलेगा। तो Apple क्या करता है, अपने सॉफ्टवेयर की स्पीड को भी घटा देता है, उसकी वेटेज को बढ़ा देता है, जिसकी वजह से आपको ऐसा लगता है कि मेरा Apple का फ़ोन अब स्लो हो गया, अब समय आ गया है नया फ़ोन बदलने की। लो कैमरा क्वालिटी, अब ये ना बड़ा कंट्रोवर्शियल टॉपिक है कि वो कई लोग ऐसा मानते हैं कि Apple के कैमरा की क्वालिटी को Apple चेंज नहीं कर सकता सॉफ्टवेयर के ज़रिए, लेकिन बहुत सारी स्टडीज़ में ऐसा पाया गया है जहां पर यह कहा गया है कि Apple अपने सॉफ्टवेयर के ज़रिए अपने कैमरे को भी स्लो कर देता है। इस पर बहुत ज़्यादा रिसर्च की ज़रूरत है। फाइन, नेक्स्ट नेक्स्ट है क्रॉस सेलिंग strategy. Apple जैसी कंपनी, मैंने एक वीडियो बनाया था up selling and cross selling. बहुत सारी company up selling and cross selling करती है, पर Apple की जो up selling cross selling strategy है ना वो बिल्कुल डिफरेंट है। क्रॉस सेलिंग के लिए Apple क्या काम करता है और अप सेलिंग के लिए क्या काम करता है। क्रॉस सेलिंग का मतलब होता है कि एक ही प्रोडक्ट के साथ दूसरे नए प्रोडक्ट्स को सेल करना है। जैसे selling of new charger, Apple ने देखा कि Apple के फ़ोन की डिमांड इतनी ज़्यादा है कि बॉक्स की क्वालिटी भी अगर कम हो जाए तो कोई फर्क नहीं पड़ता।
चार्जर निकाल दिया जाए तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, मैनुअल की जो मोटी बुक मिलती है उसको पतले पेपर में बना दिया जाए तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि ये क्लाइंट बैंक बन चुका है। तो Apple क्रॉस सेलिंग के फार्मूले में चार्जर को भी बेचता है। सेलिंग ऑफ एक्सेसरीज, फोन से रिलेटेड जो एक्स्ट्रा एक्सेसरीज जैसे वॉचेज हैं, गैजेट्स हैं, बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट सपोर्टिंग गैजेट्स हैं, उनको अलग से बेचकर अपनी क्रॉस सेलिंग की strategy को इंप्लीमेंट करता है और Apple के फ़ोन के साथ साथ बहुत सारी चीज़ों को कस्टमर को बेच देता है और कस्टमर को अंदाज़ा भी नहीं लगता कि उन्होंने मुझे ऐसे मजबूर किया है कि मैं इन चीज़ों को खरीदूं। फाइन, मतलब without force they try to sell lot of things. इसके अलावा नेक्स्ट जो strategy Apple अपनाता है, Apple को ये पता है कि किसी भी प्रोडक्ट की अपसेलिंग अगर करनी है ना तो एक बेस प्राइस के बाद में अलग अलग प्रोडक्ट के अलग अलग फीचर्स को समझाकर हम अपसेलिंग कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आप Apple का 13 प्रो एक फ़ोन खरीदते हैं वन ट्वेंटी एट जी बी और वो कहता है ये है सिक्सटी फाइव थाउजेंड का। अब price is just for example, अब वो कितने का है वो आप मार्केट से पता कर लीजिएगा। लेकिन अगर आप टू फिफ्टी सिक्स जी बी लेते हैं तो वो मिलेगा आपको सेवेंटी फाइव का, टेन थाउजेंड का डिफरेंस वहां पर उन्होंने दिखा दिया। लेकिन अगर हम मेमोरी को बढ़ाएं ना तो डेढ़ हज़ार से दो हज़ार रुपये का ही डिफरेंस आना चाहिए। लेकिन उनको पता है कि मेरा जो कस्टमर है वो प्राइम प्रीमियम है, तो प्रीमियम होने की वजह से मैं प्रीमियम चार्ज भी करूंगा। इसके अलावा अप सेलिंग के लिए वो एक और strategy अपनाता है, एक ही मॉडल के डिफरेंट डिफरेंट वेरिएंट्स मार्केट में लॉन्च करता है, जैसे thirteen, thirteen mini, thirteen pro, thirteen pro max. सिर्फ साइजेस के डिफरेंशिएशन के जरिए भी या उनके जीबी के डिफरेंशिएशन के जरिए भी वो अप सेलिंग की strategy को इंप्लीमेंट करता है और लोग आसानी से इस जाल में फंस जाते हैं कि ठीक है एक सौ अट्ठाईस नहीं यार दो सौ छप्पन होना चाहिए, दो सौ छप्पन वाले सोचते हैं पाँच सौ बारह होना चाहिए, वन टी बी होना चाहिए। इस strategy का अपना इस्तेमाल बहुत अच्छे तरीके से Apple जैसी कंपनी करती है। मार्केट में क्यूरोसिटी पैदा करना Apple की सबसे बड़ी strategy है। वो क्या करते हैं, एक तो प्री बुकिंग करते हैं। आपका फ़ोन लॉन्च होने से पहले इतने एडवर्टीजमेंट्स निकालेंगे, इतनी अच्छी स्कीम्स के बारे में बताएंगे, इतने अच्छे अच्छे व्यूज़ दिखाएंगे उसके बारे में, उसके रिव्यूज़ दिखाएंगे। और उसके बाद में जब प्री बुकिंग बहुत सारी हो जाती है, फॉर एग्जांपल वो कहते हैं कि अगर Apple के एक लाख मोबाइल फ़ोन एडवांस बुक हो गए और एक लाख कंज्यूमर और खरीदने के लिए तैयार हैं, तो Apple मार्केट में दो लाख मोबाइल फ़ोन लॉन्च ही नहीं करेगा, एक लाख पचास हज़ार करेगा और उसमें से भी अलॉटमेंट बेसिस पर शॉर्ट सेलिंग कर देगा। मतलब प्रोडक्ट की डिमांड ज़्यादा है और सप्लाई कम है, जिसकी वजह से प्राइस मेंटेन बना रहे, प्राइस का जो टैग है ना वो बढ़ता चला जाए या कई बार प्रीमियम पर बिके, ये एक strategy Apple अपनाता है। इसके अलावा कहते हैं ना हर कंपनी अपने कस्टमर बनाने के लिए बहुत अधिक प्रयास करती है, लेकिन C always doesn't stand for customer. अब सी का दूसरा मतलब क्या है वो आप समझ सकते हैं, आपको पता है कि Apple जैसी कंपनी कैसे लोगों को सी बनाती है। Availability in grey market, Apple के प्रोडक्ट ग्रे मार्केट में अवेलेबल है, मतलब विदाउट टैक्स आप इन मोबाइल फोन्स को खरीद सकते हैं। जब Apple जैसी कंपनी एक ही उसके पास मोनोपोली अपने प्रोडक्ट को बेचने की, तो वो ग्रे मार्केट में कैसे अवेलेबल हो जाता है? Apple को तो पूरे टैक्सेशन के साथ अपने ऑथराइज डीलर्स के साथ उस नेटवर्क को डिस्ट्रीब्यूट करना चाहिए, पर वो ग्रे मार्केट के चैनल के जरिए भी इंडिया नहीं पूरे विश्व में अलग अलग देशों में अपने मोबाइल फ़ोन सर्कुलेट कर देते हैं, जिसकी वजह से कस्टमर एक डिफरेंशिएशन समझ के कि मैंने बीस हज़ार बचा लिए, मैंने पचास हज़ार बचा लिए, और ग्रे मार्केट से फ़ोन खरीद लेता है। इसके अलावा मिस्टेक टू अपॉर्चुनिटी, ये एक strategy भी Apple की बिल्कुल डिफरेंट है। मान लीजिए आप कोई प्रोडक्ट बनाते हैं और प्रोडक्ट में कोई डिफेक्ट हो जाए तो आप क्या करेंगे, उस प्रोडक्ट को रिजेक्ट कर देंगे। लेकिन Apple जैसी कंपनी उस रिजेक्शन को भी अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट कर लेती है। Apple के कई लाख फ़ोन में से कुछ एक फ़ोन ऐसे बने जिसमें जो Apple का सिंबल है वो उल्टा हो गया। तो Apple ने क्या strategy अपनाई, मतलब Apple का जो ये सिंबल है ये एक तरह से रिवर्स हो गया, उल्टा हो गया। तो Apple ने क्या strategy अपनाई कि ये वो फ़ोन है जो एक लाख पीसेस में से कोई एक निकलता है और ये एक यूनिक पीस है, हम इसकी ऑक्शन करेंगे, हम इसकी सेल लगाएंगे, देखते हैं कौन हाईएस्ट टॉप बिडिंग देगा, और जो टॉप बिडिंग देगा वही उस एक्सक्लूसिव, यूनिक या प्रीमियम या स्टैंडर्ड जो एक Apple का बना हुआ है उसको बीट करता हुआ कौन उस प्राइस पर खरीदने के लिए तैयार होगा। तो ऑक्शन पर ले जाना अपनी अपनी किसी भी तरह की मिस्टेक को Apple की एक बहुत बड़ी strategy है। लिमिटेड एडिशन, लिमिटेड एडिशन के कॉन्सेप्ट को भी Apple जैसी कंपनी फॉलो करती है कि हमने लगभग दस फ़ोन ऐसे बनाए हैं जिसमें मार्क से आया हुआ पत्थर लगा हुआ है, हमने बीस फ़ोन ऐसे बनाए हैं जिसमें डायमंड के ये पॉइंट्स लगे हुए हैं या इसमें वॉचेज इस तरह की लगी हुई हैं। तो Apple प्रीमियम सेगमेंट पर जाने के लिए ऐसी strategy अपनाता है, चाहे वो लिमिटेड एडिशन की हो या मिस्टेक को अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट करने की हो। कहने का मतलब वो अपने कस्टमर को हमेशा कस्टमर नहीं, कभी कभी सी भी बना देता है और लोग बहुत आसानी से वो बन भी जाते हैं। तो फ्रेंड्स ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अपने प्रोडक्ट को मार्केट में सेल करने के लिए क्या strategy अपनाते हैं, कैसी strategy अपनाते हैं, किस तरीके से आप सोचते हैं। अगर आप डिफरेंट तरीके से सोचने के लिए तैयार हैं तो आप भी अपनी इंडस्ट्री में कोई ना कोई ऐसा काम जरूर कर सकते हैं जो आपकी इंडस्ट्री में किसी ने नहीं किया। इसीलिए ज़रूरत है नए तरीके से सोचने की, डिफरेंट तरीके से सोचने की। कहते हैं ना कि जैसा आप सोचोगे वैसा आप करोगे, जैसे आपके विचार होंगे वैसे ही आपका प्रचार होगा, और जैसा आपका प्रचार होगा वैसा ही कंज्यूमर के मन में आपका पॉइंट ऑफ व्यू बनेगा, और जैसा पॉइंट ऑफ बनेगा लोग आपसे वैसे ही डील करना शुरू करेंगे, आपको ट्रीट करना शुरू करेंगे। इसीलिए बिजनेस से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि अपडेट आपको मिलता रहे। कोई भी प्रश्न आपके मन में हो तो वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत एंड think different.